नमस्कार। 2024 में भारत में election होने वाले हैं और हम सबके मन में ये उत्सुकता रहती है, हम अनुमान लगाते हैं कि आने वाले election में कौन सी पार्टी सरकार बना सकती है। जैसे election से पहले news चैनल्स में एग्जिट पोल होता है, जिससे हमें रुझानों का पता चलता है कि कौन सी पार्टी कितने वोटों से जीत सकती है, कौन सी पार्टी सरकार बना सकती है। ठीक उसी तरह एस्ट्रोलॉजी और numerology में हम गणना करके प्लैनेट्स और नंबर्स के कैलकुलेशन के हिसाब से ये अनुमान लगा सकते हैं कि कौन सी पार्टी के जीतने की संभावना ज़्यादा है। इससे पहले कि मैं आपको ये समझाने का प्रयास करूं कि 2024 में कौन सी पार्टी सरकार बना सकती है, मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहती हूं। ये प्रिडिक्शन पूरी तरह से प्लैनेट्स और नंबर्स के कैलकुलेशन पे आधारित है। इसमें मेरा कोई निजी ओपिनियन, इमोशन या रुझान नहीं है। अगर इमोशंस में आके मुझे कोई प्रिडिक्शन करना होता तो शायद मेरा पिछला वर्ल्ड कप का वीडियो इमोशंस के बेसिस पे होता और शायद मैंने अपने प्रिडिक्शन में तब India को जिताया होता। जिन लोगों ने मेरा ये वीडियो नहीं देखा है उन्हें मैं बता दूं कि मैंने वर्ल्ड कप फाइनल के दो हफ्ते पहले 7 नवंबर 2023 को ये प्रिडिक्ट किया था कि वर्ल्ड कप में भारत के जीत की संभावना कम है और ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप जीतेगा। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा वीडियो का। ये प्रिडिक्शन करने के बाद मुझे काफ़ी क्रिटिसिज्म सहना पड़ा था। मुझे लोगों ने anti national, fake video, fake astrologer, fake numerologist और पता नहीं क्या क्या कहा था। कईयों ने कहा कि ये मेरा पब्लिसिटी स्टंट है। लेकिन उस समय एज अ Numerologist मुझे अपनी विद्या, अपनी नॉलेज के साथ जस्टिस करना था। देखिए, एक भारतीय होने के नाते मैं हमेशा ये चाहूंगी कि मेरा देश जीते, मेरा देश आगे रहे। लेकिन जब मैं एक Numerologist की तरह सोचती हूँ या कैलकुलेशन करती हूँ तो वहाँ पे मुझे अनबायस्ड होना पड़ता है। उस रोल में मेरी ये जिम्मेदारी होती है कि मैं आपको फील गुड फैक्टर देने की जगह मैं फैक्ट चेक दूं, आपको रियलिटी चेक दूं। और नंबर्स यही कह रहे थे कि India इस बार वर्ल्ड कप नहीं जीत पाएगा।
और सच बोलने से मेरी भारतीयता कहीं कम नहीं होती, मैं आपसे कम भारतीय नहीं हो जाती, या ये सच बोलने पे कि India World Cup नहीं जीत पाएगा या उसकी संभावना कम है, मैं कुछ कम भारतीय नहीं हो जाती या मैं कुछ कम देश प्रेमी नहीं हो जाती। तो मेरा रोल एज अ Numerologist सच बोलने का है, अपनी विद्या से, उस हुनर से ऑनेस्ट रहने का है जिसने मुझे ये क्षमता दी है कि मैं इन चीज़ों का प्रिडिक्शन कर सकूं। सो आप सभी से मेरी ये विनती है कि इस वीडियो में मैं जिस भी पार्टी के पक्ष में प्रिडिक्शन दूं कि 2024 में कौन सी पार्टी सरकार बनाएगी, तो कृपा करके मुझे एंटी मोदी, एंटी congress, मोदी भक्त या congress भक्त डिक्लेयर ना करें। ये पूरी प्रिडिक्शन पूरी तरह से नंबर्स और प्लैनेट्स के कॉम्बिनेशन और कैलकुलेशन पे बेस्ड है। तो चलिए मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ कि 2024 के इलेक्शंस में कौन सी पार्टी जीत सकती है। अब अगर हम 2024 के इलेक्शंस की बात करें तो पहले एनडीए की बात करते हैं। एनडीए मई 1998 में बनी थी और हमारा करंट ऑपोजिशन अलायंस India 2023 मतलब इसी साल बनी है। हमारे एनडीए के जो चेयरपर्सन हैं amitshah, वो एक नंबर 6 हैं, वो अपने सिक्सटीएथ ईयर में चल रहे हैं और वो पार्शियली नंबर 8 से भी गवर्न है। narendramodi जी जो हमारे करंट प्रधानमंत्री हैं वो एक नंबर 8 हैं और उनको नंबर 5 वर्गो होने की वजह से भी रूल करता है। आने वाला साल 2024 जिसका टोटल नंबर 8 आता है वो शनि से रूल होता है। तो अगर हम आने वाले समय की बात करें तो जनवरी मंथ से लेके फरवरी के मिड तक जो पॉपुलैरिटी है BJP की वो घटना शुरू होगी। कुछ ऐसे इंसिडेंट्स भी हो सकते हैं, कुछ ऐसे इवेंट्स हो सकते हैं जिसमें BJP का वोट बैंक हाथ से जाता हुआ दिखेगा। कुछ नेगेटिव पब्लिसिटी भी आप कह सकते हैं। लेकिन फरवरी के बाद ये वापस से पिकअप कर ली जाएगी। narendramodi और amitshah अपनी गिरती हुई पॉपुलैरिटी को और जाते हुए वोट बैंक को वापस समेट लेंगे। लेकिन हाँ, हमारा जनवरी का पीरियड, जनवरी से लेके फरवरी मिड का पीरियड, ये BJP के लिए काफ़ी डिफिकल्ट रहेगा।
जैसा सबको पता है कि नंबर आठ शनि से रूल होता है और शनि एक न्याय के देवता हैं, वो ना आसानी से इतनी कोई चीज़ देते नहीं हैं, लेकिन अगर आप उनकी परीक्षा में पास होते हैं तो फिर आपको सक्सेसफुल होने से कोई नहीं रोक सकता। अब हमारे दो दिग्गज narendramodi और amitshah दोनों ही नंबर आठ से रूल हैं। आने वाला साल नंबर आठ का है, शुरुआत डिफिकल्ट होने वाली है, लेकिन इसके बाद क्योंकि नंबर्स उनके फेवर में हैं, amitshah जो नंबर सिक्स हैं वो सिक्सटीएथ ईयर में हैं, अपने एक सबसे बेस्ट ईयर में हैं, तो वो उस गिरती हुई पॉपुलैरिटी को वापस समेट लेंगे, वोट बैंक ज़रूरत से ज़्यादा वापस लेके आएंगे। और अगर मैं कहूँ कि आने वाले साल में एनडीए सरकार बनाएगी, सिर्फ सरकार बनाएगी ही नहीं, एक क्लीन स्वीप लेगी, जिसमें पिछले साल के मुकाबले हो सकता है सीटें पिछले साल से भी ज़्यादा आ जाएं। सो नंबर्स इनके फेवर में हैं और मैं ज़्यादा डीप एनालिसिस में जाके कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना चाहती हूँ कि राहुल गांधी क्यों नहीं बन सकते हैं या congress क्यों नहीं अच्छा कर सकती है। मैं सिर्फ आपको क्लियर एक प्रेडिक्शन देना चाहती हूँ कि आने वाले समय में 2024 के election में एनडीए सरकार बनाएगी। narendramodi और amitshah दोनों अपने उस वोट बैंक को संभालने में और जीतने में सक्षम रहेंगे। सो 2024 की election की ये प्रेडिक्शन पूरी तरह से नंबर्स पे बेस्ड थी, जिस पे एनडीए का पलड़ा भारी है और एनडीए मुझे सरकार बनाती हुई, जीतती हुई नजर आ रही है। नमस्कार।